नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। 15 साल सबसे बदहाल, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा कहना है नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav का। बता दें कि नीति आयोग के द्वारा दूसरा इंडेक्स पेश किया गया, जहां पर bihar को एक बार फिर से सबसे फिसड्डी राज्य बताया गया। बता दें कि नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार bihar की स्थिति को सबसे खराब माना गया है और अब ऐसे में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav एक बार फिर से नीतीश सरकार पर हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि जब जब नीति आयोग की रिपोर्ट सामने आई है तब तब नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने जनता की आंखों को खोलने का काम किया है। लगातार नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav के द्वारा ट्वीट कर ये जनता को बताया जाता है कि bihar में कितनी बदहाली है, bihar की स्थिति कितनी खराब है और नीति आयोग का क्या कुछ कहना है। ऐसे में एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने इस बात की जानकारी ट्वीट कर जाहिर की है। क्या कुछ कहा है नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने अपने ट्वीट के जरिए, आइए आपको बताते हैं। नीतीश के 16 साल bihar सबसे बदहाल, नीति आयोग की दूसरी रिपोर्ट में 7 सूचांकों में भी bihar की सबसे बुरी और खराब स्थिति है। डबल इंजन सरकार के पास कोई तार्किक जवाब नहीं। जब राज्य हित में तथ्य, तर्क और सच्चाई के साथ सवाल पूछता हूं तो धरा के सबसे ज्ञानी 16 वर्षीय मुख्यमंत्री भड़क जाते हैं। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने ट्वीट कर यह बात की जानकारी दी कि नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार bihar सबसे फिसड्डी राज्य है और bihar की हालत बेहद बदहाल है। साथ ही साथ उन्होंने नीतीश कुमार पर सीधा सीधी हमला करते हुए यह भी बताया कि जब भी वो नीतीश कुमार से कोई भी सवाल पूछते हैं तो bihar के मुख्यमंत्री नेता प्रतिपक्ष पर भड़क जाते हैं। बता दें कि कल यानी 24 नवंबर को जदयू ने अपने 15 साल के कार्यकाल को पूरा किया। इसके अवसर पर 15 साल बेमिसाल के नाम पर bihar के हर जिले में कार्यक्रम आयोजित किए गए। अब इस अवसर पर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से कुल 21 सवाल पूछे थे। अब इन सवालों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भड़कते हुए नजर आए। बता दें कि 15 साल बेमिसाल को bihar के कोने-कोने में जदयू के कार्यकर्ताओं और बड़े नेताओं के द्वारा सेलिब्रेट किया गया, विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। और अब आज यानी 25 नवंबर को 15 साल बेमिसाल के ठीक दूसरे दिन नीति आयोग की रिपोर्ट सामने आई है, जहां पर नीति आयोग ने यह साफ-साफ एक बार फिर से बता दिया कि bihar फिसड्डी राज्य है, bihar की स्थिति बेहद खराब है। और अब इसको लेकर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav एक बार फिर से एक्शन मोड में नजर आए। बता दें वहीं दूसरी तरफ 15 साल बेमिसाल पर जदयू के कार्यकर्ताओं और नीतीश सरकार के मंत्रियों ने पूरी जनता को यह दिखाया और बतलाया कि bihar में कितना कुछ बदला है, bihar को कितनी कुछ नई सुविधाएं मिली है और नीतीश के कार्यकाल में bihar एक नया रूप ले चुका है। तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष लगातार इस बात को उजागर करने में लगा रहा कि bihar में बदहाली के सिवाय और कुछ भी नहीं है, ये 15 साल बेमिसाल ना होकर सिर्फ बदहाल ही है। बता दें कि ये 15 सालों में नीतीश कुमार ने जो भी काम किए हैं उन सभी को 15 साल बेमिसाल के कार्यक्रम के माध्यम से उजागर किया गया। मंत्रियों के द्वारा यह बताया गया कि 15 सालों में bihar में कितना कुछ बदल चुका है। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।